What's up guys, very very good morning everyone. कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आपका इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर। एक बार मुझे फटाफट ऑडियो वीडियो चेक दे दीजिएगा ताकि हम लोग इस पर्टिकुलर अमेजिंग से सेशन की शुरुआत कर सके। उससे पहले मैं आपको बतवा दूं बेटा कि ये हमारा कौन सा लेक्चर है। ये हमारा यूनिट आ, मतलब यूनिट थ्री का सेकेंड लेक्चर है। ध्यान रखना यूनिट थ्री का सेकेंड लेक्चर है, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। मजा आने वाला है ये पर्टिकुलर सेशन के अंदर। काफी सारी चीजें हम लोग देखेंगे, काफी सारी चीजें हम लोग समझेंगे, जानेंगे और कल के जो पार्ट थ्री वाला जो यूनिट थ्री है उसको हम लोग कंप्लीट कर देंगे। परफेक्ट है, एब्सोल्युटली परफेक्ट। चलिए आइए ध्यान दीजिए, अगर मैं बात करूं आपके साथ बेटा, ये आपकी अपनी बाहुबली टीम जो आपका साथ और हाथ नहीं छोड़ती है। इस पर्टिकुलर टेलीग्राम चैनल को अगर आपने अब तक ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट ज्वाइन कर लीजिएगा और, और Unacademy के लर्निंग ऐप के ऊपर भी मुझे फॉलो कर लीजिएगा। अगर मैं कहूँ आपके साथ बेटा, अगर आपको मेरे पूरे सेशंस, कोई भी अगर आप मेरे सेशंस देखना चाहते हैं तो इसी पर्टिकुलर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जा सकते हैं, तो आपको एक वर्चुअल लाइब्रेरी नाम से लिंक मिल जाएंगी। वर्चुअल लाइब्रेरी के लिंक को अगर आप विजिट करेंगे ना तो आपको ये सारी चीजें मिल जाती है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं आपके साथ, इसके अलावा अगर मैं बात करूं आपके साथ तो देखिए, अरे हो रहे बेटा चालू, हाँ। इसके अलावा अगर मैं कहूं आपके साथ, आप देखिए स्मॉल में आपको B I T dot L Y slash I G sir live, ये पूरी चीजें आपको स्मॉल में लिखना है। ये स्मॉल में अगर आप ऐसा क्लिक करोगे तो आपके सामने एक टैब खुल जाएगा, आप खुद देख पाएंगे। कुछ देर बाद यहाँ पे एक टैब आ जाएगा। अरे आजा, अरे अरे छोड़िए, हाँ आ गया, हाँ आ गया। चलिए अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, देखिए तो यहाँ पे आप क्या कर पाएंगे बेटा, देख सकते हैं आप यहाँ पे पूरी पूरी मेरी जितने भी लेक्चर्स होते हैं ना, पूरे लेक्चर्स की लाइव लिंक आपको मिलती है। वही उसके साथ साथ वीडियो लाइब्रेरी आप विजिट कर पाएंगे और ये वीडियो लाइब्रेरी को अगर आप विजिट करते हैं तो आपको अगेन मेरे पूरे सेशंस मिल जाएंगे, है ना। तो आप एक तो वो जो डिस्क्रिप्शन वाली चीज है आप उसके अंदर चले जाओ, या आप यहाँ से मेरे पूरे सेशंस को देख सकते हैं। ऑल एक्ट्स, अगर किसी को मेरे से पूरे एक्ट पढ़ना है तो उस चीज से रिलेटेड यहाँ पे दिया गया है, सारी चीजों से रिलेटेड यहाँ पे बात की गई है ना। यहाँ पे इंटर के लिए दिए गए, सब चीजों के लिए यहाँ पे पूरे एक जगह आपको मिल जाता है। परफेक्ट है, एब्सोल्युटली परफेक्ट। अब मैं अगर कहूँ आपके साथ बेटा, समझिए बात को, ध्यान दीजिए नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज के ऊपर कि Unacademy की जो क्लासेस होती है यहाँ पे दो तरीके से आप लोग पढ़ सकते हैं। एक होता है पेड क्लासेस, दूसरी होती है फ्री क्लासेस। फ्री क्लासेस की बात करूं तो सुबह नौ बजे लाइव आता हूँ, शाम में पांच बजे। आज मैं लाइव आऊंगा, राइटिंग प्रैक्टिस सेशन होगा हमारा सोगे का, ये कंफर्म हो गया, इस चीज का आप ध्यान रखना। और अगर मैं बात करूं आपके साथ पेड क्लासेस की, तो इसके लिए आपको प्लस या आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन लेना होता है। सब्सक्रिप्शन मतलब जैसे नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन होता है, हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन होता है, उसी प्रकार से Unacademy का सब्सक्रिप्शन होता है, ट्रूली अनलिमिटेड। अगर मैं बात करूं आपके साथ, एक बार आप दोनों में से दो अलग अलग प्रकार के सब्सक्रिप्शन होते हैं। प्लस के अंदर आपको live class, weekly test, unlimited access और स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलता है।
सेम चीजें आइकॉनिक में, लेकिन आइकॉनिक मतलब दोनों पढ़ाने वाले टीचर्स सेम होते हैं प्लस या आइकॉनिक में। बस आइकॉनिक में आपको पर्सनल गाइडेंस मिलता है, स्टडी प्लानर मिलता है, स्टडी मटेरियल मिलता है। इंडिया के जो टॉप ऑथर्स होते हैं बेटा उनका स्टडी मटेरियल फिजिकल कॉपी आपको दिया जाता है। उसके बाद एक्सपर्ट गाइडलाइंस दी जाती है, टेस्ट होती है आपकी और उसका एनालिसिस भी आप लोगों को प्रोवाइड किया जाता है। जब भी आप unacademy का कोई भी सब्सक्रिप्शन ले प्लस या आइकॉनिक का, तो आप यहाँ पे आईजी सर के कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब आप unacademy के साइट से बेटा सब्सक्रिप्शन, साइट या ऐप आप दोनों में से जब भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं ना, तो जो भी जो हो सकता है बेटा unacademy के ऊपर एक है ना, unacademy के अंदर बहुत सारे ऑफर्स आते रहते हैं टाइम टू टाइम, तो वो ऑफर्स ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाता है, ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाता है जब इस पर्टिकुलर कोड का प्रयोग करते हैं। तो स्पेशल 26 लेक्चर होने वाला है कब से? 15 से हमारा स्पेशल सॉरी 16 से, मतलब आने वाले सैटरडे से, नेक्स्ट सैटरडे से, है ना, सैटरडे सैटरडे, तो नेक्स्ट सैटरडे से सुबह 9 बजे हम लोग चालू करने वाले स्पेशल 26। बहुत ही मजेदार सीरीज होने वाली है आप लोगों के लिए, जरूर से इसको फैला दीजिएगा, सब लोग इसको प्लीज फैला दीजिएगा, एक एक फोटो खींच लीजिए और लगे तो फैला दीजिएगा इस चीज को, ठीक है, परफेक्ट है, एब्सोल्युटली परफेक्ट। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, चलिए यूनिट 3 के ऊपर हम लोग थे और यूनिट 3 में हम लोग कौन सी कौन सी चीजें देख रहे थे, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मैं अगर बात करूं आपके साथ कि जब हमारा, मान लीजिए हमारे पास प्रॉपर्टी भी नहीं है ना, तो जो मतलब ओनर नहीं है वो भी क्या सेल कर सकता है क्या, तो इसके अंदर हमने मर्केंटाइल एजेंट वाला पॉइंट देखा था। दूसरी अगर मैं बात करूं आपके साथ, देखिए यहाँ पे अपन ने दूसरी वाली चीज देखी थी, that is sale of one of the joint owner. अगर कोई एक भी जॉइंट ओनर सेल करता है तो उसके बारे में भी हमने यहाँ पे चीजें देखी थी। अगर मैं तीसरी चीज के बारे में बात करूं आप लोगों के साथ, तो ध्यान दीजिए, sale by the person in the possession under a voidable contract. Voidable contract, समझिए बात को। मैं याद है आपको कल मैंने बताया था, डॉन मेरे से प्रॉपर्टी लेके जाता है और ऐसे सिचुएशन में मेरे अवॉइड करने से पहले अगर वो किसी और व्यक्ति को बेच देता है तो वो दूसरे व्यक्ति को, वो दूसरे व्यक्ति को बिल्कुल बिल्कुल क्या सही ओनरशिप मिलती है, अरे यार विषय नहीं है उसके अंदर, बिल्कुल बिल्कुल सही ओनरशिप मिल जाती है। मैं अगर बात करूं आपके साथ, ओ my God, अब मैं अगर बात करूं आपके साथ कौन सी चीजें देखी है, मैं अगर कहूं आपके साथ फिर क्या, sale by the one who has already sold the goods but continues in the possession, but continues in the possession thereof करके, मतलब इस पर्टिकुलर चीज का क्या मतलब होता है, देखिए यहाँ पे क्या है इस चीज का मतलब, समझिएगा एकदम बढ़िया तरीके से, एकदम कान वान खोल के सुनना है ना। देखो इनका क्या कहना है, sale by the one who has already sold the goods but continues in the possession. मैं आपको बात करता हूं, देखिएगा एकदम बढ़िया तरीके से सुनिएगा बात को। ये कौन है हमारे, ये है हमारा जेठिया बेटा, जल्दी से बोलो ये कौन है, ए जेठिया, ये कौन है, ए जेठिया, है ना, जेठालाल जी हमारे। और ये कौन है बेटा, हमारे तारक भाई मेहता, समझिए बात को, ये कौन है हमारे तारक भाई मेहता, ठीक है। अब आइए ध्यान दीजिए, समझिए बात को। अब तारक मेहता जी आते हैं जेठालाल की शॉप में गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स, और उसके बाद कहते हैं मुझे क्या चाहिए, मुझे एक टीवी चाहिए करके। और मैं बताऊं आपको, जेठालाल जी कहते हैं ठीक है, अरे तारक भाई मेहता जी यार आप तो मेरे इतने परम मित्र है करके मैं आपको टीवी भेज देता हूँ, ये कोई बात है क्या, पैसे तो बोले पैसे पैसे बाद में, क्योंकि मैं, मैं आईजी सर से मैं जानता हूँ कि टप्पू आईजी सर के लेक्चर्स देखता है करके, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर समझिए बात को, हमें पता है क्या कि पोजीशन ट्रांसफर होना चाहिए, डिलीवरी और पेमेंट तो सब सेकेंडरी चीज है। मैंने कहा वाह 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 वाह, गजब गजब गजब, है ना, समझना बात को, ध्यान रखना।
अब मैं आपसे क्या कह रहा हूं, अब सुनिए बात को, सुनिए एकदम बढ़िया तरीके से। मतलब ये गुड्स का जो ओनरशिप है ये किसकी जा चुकी है बेटा, टीएम की जा चुकी है। बोलिए जल्दी से किसकी, टीएमजी की जा चुकी है ना, बहुत बढ़िया। अब उतने में होता क्या, ये टीवी का केवल और केवल एक सेट था बेटा, ये टीवी का केवल और केवल एक सेट था, है ना। हाँ, अब उतने देर में कौन आते हैं बताइए, मैं तो नहीं कह रहा हूं, बस आप ही बताएंगे मुझे, है ना। चलिए आइए ध्यान दीजिए कौन आता है बेटा, है ना, समझिए बात को, ध्यान दीजिए, हाँ सुनिए बात को। अब मैं अगर कहूँ यहाँ पे कौन आते हैं, हमारे बबीता जी आते हैं ना, हमारे बबीता जी आते हैं बेटा, कहाँ पे, शॉप में आते हैं बबीता जी, और क्या करते हैं समझिए बात को, ध्यान दीजिए, और कहते हैं, और क्या कहते हैं समझिए बात को, और कहते हैं क्या, और कहते हैं कि हमें क्या चाहिए, हमें ये टीवी चाहिए करके, हमें ये टीवी चाहिए, एक पर्टिकुलर ब्रांड का टीवी चाहिए, समझिए बात को, ध्यान दीजिए। अब जेठालाल मना कैसे करे, अब जेठालाल मना कैसे करे बताइए, धर्म संकट है बेटा, ये तो धर्म संकट है, समझिए आप बात को, ध्यान दीजिए। वो एक टीवी सेट जो ऑलरेडी बेच चुका था, जो ऑलरेडी बेच चुका था मैं तारक भाई मेहता को, उसका पोजेशन अभी भी मेरे पास है, हाँ, उसका जो पोजेशन है वो अभी भी मेरे पास है। सही मायने में अगर मैं बात करूं तो बेटा उसका जो, जो भी है डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल, ये सब कुछ अभी तक मेरे पास है। अब ऐसे सिचुएशन में बबीता जी को नाराज भी तो नहीं कर सकते, बताइए ना मुझे, बबीता जी को नाराज भी नहीं कर सकते। अब सवाल क्या उठता है, सुनिए बात को ध्यान दीजिए। अब सवाल ये उठता है कि अगर क्या कि क्या यहाँ पे कि क्या यहाँ पे जेठालाल जी ये टीवी को बेच सकते हैं क्या बबीता जी को, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं। और अगर बेचते हैं तो क्या ये सेल वैलिड होगा, क्या क्या ये सेल वैलिड होगा, मतलब क्या बबीता जी को वैलिड टाइटल मिलेगा या नहीं मिलेगा, उस पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड बात कर रहा हूं। तो मैं आपको इसका जवाब दे दूं, हाँ बबीता जी को वैलिड टाइटल बिल्कुल बिल्कुल मिलने वाला है, इस चीज का आप ध्यान रखना, इस चीज का आप ध्यान रखना, बबीता जी को बिल्कुल बिल्कुल वैलिड टाइटल मिलने वाला है। क्या आप ये चीज को समझे, क्या आप इस चीज को समझे, मतलब समझिए बात को कि उन्होंने भली ही बेटा, मैं अगर बात करूं जेठा ने भली ही <laughs> मतलब जेठालाल जी ने भली ही तारक मेहता जी को क्या कर लिया था, टीवी सेट का ओनरशिप पास ऑन कर दिया था, लेकिन अगर अभी भी उनके पास पोजीशन है या डॉक्यूमेंट टाइटल अभी भी जेठा के पास है तो वो किसी और व्यक्ति को बेच सकता है। तो ऐसे इसमें सर तारक मेहता कर क्या सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते, ज्यादा से ज्यादा डैमेजेस के लिए स्यू कर सकते हैं, क्योंकि उनके पास अब तक पोजीशन नहीं आया था और अभी तक ये पर्टिकुलर सेलर अनपेड रह रहा है, है ना। तो इस चीज के कारण यहाँ पे वो कुछ भी नहीं कर पाएंगे। अब आइए मैं आपको एक बार करवा देता हूँ, एक बार पूरा रीड करवा देता हूँ, ध्यान दीजिएगा, समझेगा बात को। ये थोड़ा सा ना अजीब सी चीज है, इस चीज का ध्यान रखना। ये एक एक्सेप्शन सॉर्ट ऑफ है जहां पे देखो बाकी लॉ में कैसा होता है, आप अगर सोचते हो बाकी लॉ के केसेस में कैसा होता है, आप बस दिल से सोचो कि यार क्या होना चाहिए, किसके साथ बुरा हो रहा है करके, है ना, तो ऐसे इसमें चल जाता है, है ना, ऐसे इसमें चल जाता है। लेकिन यहाँ पे आप ध्यान रखना, ये वाले एक्सेप्शन को आप याद रखना, औरत का चक्कर बाबू भैया, है ना, तो इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। बस एक एक्सेप्शन आपको याद रह जाएगा, ये जो मैंने डायलॉग बोला इससे आपको ध्यान भी रह जाएगा, इससे आपको रिटेन भी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, यहाँ पे if the person has sold the goods but but continues to be in the possession of them और द डॉक्यूमेंट, और कौन सा समझिए बात को, और the document of title of them, he may sell them to the third person. क्या वो थर्ड व्यक्ति को भी बेच सकता है? बिल्कुल बिल्कुल बेच सकता है, इस चीज का ध्यान रखना।
बिल्कुल बिल्कुल थर्ड व्यक्ति को बेचा जा सकता है, है ना। And such person obtains the delivery thereof in the good faith and without the notice of the previous sale. मतलब बबीता जी ने गुड फेथ में लेना चाहिए, समझना बात को, बबीता जी ने गुड फेथ में लेना चाहिए, मतलब गुड फेथ है ये, ठीक है, गुड फेथ में लेना चाहिए, इस चीज का आप ध्यान रखना। बबीता जी अगर गुड फेथ में खरीदती है बेटा गुड्स को, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर मैं कहूंगा ये बिल्कुल वैलिड वैलिड टाइटल उनको देके जा रहा है, he would get a valid title although the property in goods has passed to the first buyer, है ना, भली प्रॉपर्टी जा चुकी हो करके, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर बिल्कुल बिल्कुल ये वैलिड टाइटल में अंदर जाता है। क्या आप ये चीज को समझे? कम ऑन एवरीवन, क्या आपको ये चीज समझी है ना? चलिए बहुत बढ़िया, आइएगा ध्यान दीजिएगा, मैं नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज के ऊपर चलूंगा। ये वाली चीज होप सो आपको समझ गई होंगी। एक बार मैं फटाफट शॉर्ट में रिपीट कर देता हूँ क्या क्या मैंने आपको बताया था करके। देखिए यहाँ पे क्या होता है, ये पर्टिकुलर पर्सन ने ये प्रॉपर्टी इस व्यक्ति को बेच चुका है, केवल और केवल क्या बेचा है, इसके अंदर की ओनरशिप, वैसे ओनरशिप दी जाती है। तो ऐसे इसमें क्या होता है, दूसरा कस्टमर आ जाता है। अब दूसरा कस्टमर आने के बाद क्या होता है, ये पर्टिकुलर पर्सन अगर यही टीवी सेट को किसी और व्यक्ति को बेच दे तो ऐसे सिचुएशन के अंदर क्या इसे वैलिड टाइटल मिलता है क्या? हाँ मिलता है, अगर वो गुड फेथ में बेटा कौन से इसको परचेज करे तो, इस पर्टिकुलर गुड्स को परचेज करे तो। क्या आप ये चीज को समझ गए? बोलो ना जल्दी से, मजा आया आपको? जल्दी से बोलो सब लोग, मजा आ गया करके, है ना। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड, ध्यान देना, समझिए बात को, है ना। मैं तो सोचा था रियल इमेजेस ही लेके आता हूँ करके, एनिमेटेड नहीं लाता हूँ, लेकिन फिर क्या हो गया, मैं बोला जान दो यार, फालतू कॉपीराइट वगैरह की चीजें आएंगी उससे जो छोड़ो। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, समझिए बात को, नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज के ऊपर चलेंगे। Sale by the buyer obtaining the possession before the property in goods has vested in him करके, है ना। मतलब इसका क्या मतलब होता है बताता हूं करके। या वो तो देखिए यार कैसे कॉपीराइट का, अब मैं गाना वाना गा लेता हूँ करके, अब तो यार इतनी सुरीली आवाज आती है तो ऐसा यूट्यूब को थोड़ी पता ना, यूट्यूब को लगता है ये ओरिजिनल सिंगर का ही तो नहीं डाल रहे करके, ऐसा हो जाती है चीज। अब तो ठीक है यार, अपनी अपनी बातें हैं, तो इसलिए अब, अब मैंने बोल के रखा हूँ कि है ना, यहाँ पे ऐसा म्यूट व्यूट कर देना, अगर कभी क्या है तो लाइव तो ठीक है, लेकिन बाकी बाद में इसमें ऐसा म्यूट डाल देना, ठीक है। चलिए मैं अगर बात करूं आपके साथ, सुनिएगा बात को, sale by the buyer obtaining possession before the property in goods has vested in him करके। अब ये क्या होता है, इसका मतलब मैं आपको पहले बतवाता हूं, पहले एग्जाम्पल की मदद से आपको चीजें समझाऊंगा, उसके बाद ये आपको समझ में आएंगी। देखिए समझिए बात को, सुनो मेरा क्या कहना है। देखिए ये पर्टिकुलर व्यक्ति, ये पर्टिकुलर व्यक्ति ने बेटा क्या हुआ, ये पर्टिकुलर व्यक्ति ने, समझिए बात को, sale by the buyer obtaining possession obtain before the property has vested, मतलब क्या, ये जो गुड्स है ना बेटा, ये गुड्स का पोजेशन इस पर्टिकुलर व्यक्ति के पास जा चुका है। क्या जा चुका है जल्दी से बोलो, पोजेशन, पोजेशन जा चुका है, मतलब डिलीवरी गुड्स की हो चुकी है, लेकिन उसके अंदर की जो प्रॉपर्टी है ना बेटा, उसके अंदर की जो वो प्रॉपर्टी है ना, वो बाद में फ्यूचर डेट के ऊपर इस व्यक्ति को पास होने वाली है। अभी तक प्रॉपर्टी, अभी तक क्या प्रॉपर्टी ट्रांसफर हुई है क्या? नहीं, नहीं, अभी नहीं, प्रॉपर्टी अभी तक ट्रांसफर नहीं हुई है, इस चीज का आप ध्यान रखना। केवल और केवल गुड्स का पोजेशन गया है इस व्यक्ति को, लेकिन ये व्यक्ति क्या करता है बेटा, जैसे ही पोजेशन आता है ना, इसको एक तो सब सेल कर देता है, सब सेल का मतलब होता है फिर से एक और बार सेल करना, या इसको प्लेज कर देता है प्रॉपर्टी को, या इसको प्लेज कर दे, सवाल ये उठता है कि जब प्रॉपर्टी इसके पास नहीं थी, सवाल ये था कि जब प्रॉपर्टी इसके पास नहीं थी तो क्या ये वाले ट्रांजैक्शन को मैं सेल कह सकता हूं? क्या ये वैलिड टाइटल बेटा दूसरे व्यक्ति को दे सकता है या नहीं दे सकता है? उस पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड यहाँ पे बात हो रही है। तो मैं अगर आपसे कहूं बेटा बिल्कुल बिल्कुल इसे वैलिड टाइटल जाता है, क्योंकि ये देखिए with the consent of the seller अगर वो पोजीशन को ऑब्टेन करता है और उसके बाद बेटा अगर वो गुड्स को बेच बेच देता है, सब सेल कर देता है ना, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर और सामने वाला व्यक्ति भी, मतलब किसकी मैं इसकी बात कर रहा हूं, ये व्यक्ति भी अगर बेटा गुड फेथ में, ये गुड फेथ में अगर गुड्स को क्या करता है, passes to him and he may sell pledge और ये and if such person obtains the delivery of the goods in a good faith, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर मैं क्या कहूंगा, समझिए बात को, ऐसे सिचुएशन के अंदर बोला जाता है कि बिल्कुल बिल्कुल ये एग्जिस्टिंग वाला जो सेल है ना, ये एग्जिस्टिंग वाला जो सेल है वो बिल्कुल वैलिड माना जाता है। इस चीज का आप ध्यान रखेंगे। मतलब ये वाला जो सब सेल है, भले इसके पास प्रॉपर्टी नहीं है, ये पोजेशन ही आया, लेकिन पोजेशन तो इसके परमिशन से आया ना बेटा, तो ऐसे इसमें ये वाली चीज बिल्कुल एग्जैक्टली वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बोला जाता है। क्या आप इस चीज को समझे? कम ऑन एवरीवन, क्या आप इस पर्टिकुलर चीज को समझे? जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो मुझे, है ना। यस, मैं अगर बात करूं आपके साथ, सुनिए बात को ध्यान दीजिए, है ना। क्या ये सीए प्रीतम एमपी थर्टी नाइन वाले अहीर, मतलब क्या पता, खैर आइए ध्यान दीजिए, मैं आपके साथ बात करूंगा इफेक्ट ऑफ एस्टॉपल से रिलेटेड। ध्यान दो कौन सी चीज से रिलेटेड, इफेक्ट ऑफ एस्टॉपल से रिलेटेड, समझिएगा बात को, ध्यान दीजिए। क्या होता है इफेक्ट ऑफ एस्टॉपल का मतलब? आपने ये एस्टॉपल शब्द सबसे पहली बात तो कहां पे पढ़ा है मुझे आप ये बताइए, आपने एस्टॉपल शब्द कहां पे पढ़ा है? कम ऑन एवरीवन, कहां पे आपने एस्टॉपल वाला शब्द पढ़ा है? सर एस्टॉपल शब्द वाला हमने जो ये एस्टॉपल शब्द है ना, ये हमने पढ़ा है कहां पे? ये हमने पढ़ा है, याद करना, पार्टनरशिप एक्ट के अंदर हमने एस्टॉपल पढ़ा है, बराबर ना? हाँ, पार्टनरशिप एक्ट के अंदर एस्टॉपल पढ़ा है सर, याद आ रहा है कुछ कुछ। अब उसके अंदर क्या था बेटा, जहां पे एक पर्टिकुलर पार्टनर ऐसा जताता है कि मैं तो ये पर्टिकुलर व्यक्ति के साथ पार्टनरशिप में हूं, और सामने वाले को ऐसा झुट्टू झुट्टू रिप्रेजेंटेशन करे और ओरिजिनल पार्टनर ऐसा देखता रहे, मजा आ रहा है बोले, मस्त बोल बोल बोले, है ना। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर ये बिल्कुल गलत बात हो जाती है ना, ये बिल्कुल बिल्कुल गलत बात हो जाती है। बोलो ना मुझे, ये बिल्कुल गलत बात है। हाँ सर बिल्कुल बिल्कुल गलत बात है। तो ऐसे इसमें मैं क्या कहूंगा फिर, तो मतलब यहाँ पे जो ओरिजिनल वाला पार्टनर है वो रिस्पॉन्सिबल होता है for the acts of that particular fake partner. उसी प्रकार से अगर मैं बात करूं, यहाँ पे ध्यान दीजिए, समझिए बात को, ये जो है ना बेटा घोड़ा, ये जो घोड़ा है ना, ये घोड़े का ओनर कौन है? ये घोड़े का ओनर मैं हूं बेटा, ये घोड़े का ओनर मैं है, समझिए बात को, ध्यान दीजिए, घोड़े का ओनर मैं है। मैं अगर बात करूं ये व्यक्ति का नाम क्या है बेटा, ये पर्टिकुलर व्यक्ति का नाम क्या है, रुको एक मिनट, राज, क्या नाम है उसका? राज नाम है उसका, समझिए बात को, ये व्यक्ति का नाम राज है, है ना। हाँ, ये व्यक्ति का नाम राज है। और ये समझिए बात को क्या करता है ये बेटा, विराट को, ये क्या करता है, विराट को रिप्रेजेंटेशन करता है। क्या, सुनिए बात को ध्यान दीजिए कि ये जो घोड़ा है ना, ये घोड़ा, ये घोड़ा मेरा है करके ऐसा विराट को कह रहा है। ये ऐसा किसको कह रहा है? ऐसा विराट को कह रहा है। विराट कहता है ओहो अच्छा ये घोड़ा तेरा है, बता कितने में बेचेंगा, मैं खरीदने के लिए रेडी हूं। विराट कहता है कि, राज कहता है विराट से कि मैं तुझे ये एक लाख रुपए में बेचने के लिए रेडी हूं अगर तू पैसे दे तो। और मैं ना इन दोनों को मस्त देख रहा हूं, अरे क्या बात है यार, मैं क्योंकि मैं, मैं, मैं क्या सोच रहा था, समझिए बात को, कि यार जब इसके पास वैलिड टाइटल नहीं है तो ये सामने वाले को कैसे वैलिड टाइटल पास ऑन कर सकता है ना, मैं ऐसा सोच रहा था। समझिए बात को, ध्यान दीजिए। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर सुनिए, जहां पे मैं मजे ले रहा हूं, सामने वाला व्यक्ति झुट्टू झुट्टू रिप्रेजेंटेशन करे और वो सामने वाले को बकेट में उतारे बेटा, तो ऐसे इसमें ये व्यक्ति भी, ये व्यक्ति भी, ये व्यक्ति तो भोलेपन से इसने विश्वास किया, लेकिन राज विश्वासघात कर जाएगा। मतलब मैं आपसे क्या कह रहा हूं, मैं आपसे ये कहने की कोशिश कर रहा हूं, आप समझिए बात को, कि राज ऐसा रिप्रेजेंट कर रहा है कि मानो जैसे घोड़ा उसका है करके, और वो क्या करना चाहता है, और वो हॉर्स को बेचना चाहता है विराज को। और मैं इन सब चीजों को देखते हुए भी अनजान बनता हूं, मैं सब ये चीजों को देख भी रहा हूं, लेकिन मैं कुछ नहीं बोलता। ओ आप कुछ नहीं बोलते, तो ऐसे इसमें सर क्या होगा, ऐसे इसमें विराट को वैलिड टाइटल मिलेगा। समझना, विराट को क्या मिलेगा, वैलिड टाइटल मिल जाएगा। मैं क्या कुछ कर पाऊंगा क्या? अरे कुछ नहीं कर सकता, मैं कुछ भी नहीं कर सकता, समझना बात को। गयू घोड़ा गयू, समझना बात को, गयू घोड़ा, है ना। तो इस चीज से रिलेटेड ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ पे इफेक्ट ऑफ एस्टॉपल से मैं अगर बात करूं, where, where the owner is estopped, estop मतलब represented by the conduct from denying the seller's authority to sell, the transferee will get the good title as against the true owner. But before the good title by the estoppel can be made, it must be shown that the true owner had actively suffered or held out the other person in question as the true owner as a person authorized to sell. मतलब क्या, ये व्यक्ति ने ऐसा ही बताना चाहिए किसको, विराट को, कि मैं ही ट्रू ओनर हूं, मैं ही सब कुछ हूं करके, ऐसा उसने बिल्कुल बिल्कुल बताना चाहिए। तो उस पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड यहां पे बात हो रही है। Are you able to feel this? Come on everyone, क्या आपको ये पर्टिकुलर चीज समझ में आ रही है जो मैं आपके साथ कहने की कोशिश कर रहा हूं, है ना? यस, जल्दी से बोलिए मुझे। तो ये अपन ने क्या क्या देखा बेटा, एक बार फटाफट रिवाइज करवा देता हूं। ये अपन ने ये देखा कि सर जो ओनर नहीं है फिर भी अगर वो सेल करे तो उनके सेल के ट्रांजैक्शंस को बिल्कुल वैलिड माना जाता है। अगर मैं बात करूं आपके साथ, सबसे पहली वाली चीज हमने देखा कि मर्केंटाइल एजेंट बेचता है ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में, उसके पास पोजेशन है गुड्स का, तो ऐसे इसमें बिल्कुल बिल्कुल वो वैलिड सेल होता है। सेकंड वाले केस में अपन ने क्या देखा, sale by the one of the joint owners. अगर किसी पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को दो लोग मिलकर होल्ड करते हैं, उसमें से एक पर्टिकुलर व्यक्ति दूसरे को बेच मारता है, तो इस चीज को भी वैलिड सेल बोला जाता है। मैं अगर कहूं sale by the possession under the voidable contract, मतलब इसके अंदर क्या है, मैं अगर बात करूं आपके साथ कि अगर कोई व्यक्ति वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, डॉन के पास प्रॉपर्टी आई है, वो प्रॉपर्टी को बेच सकता है। अगर मैंने कॉन्ट्रैक्ट रिसाइन करने से पहले वो बेच देता है तो सामने वाले व्यक्ति को वैलिड टाइटल जाता है। फिर अपन ने क्या देखा, sale by the one who is, who is already sold the goods but continues in the possession thereof. मतलब जेठालाल वाला अपन ने देखा कि मैंने प्रॉपर्टी गुड्स दे दिया, मैंने प्रॉपर्टी ऑफ गुड्स दे दिया, समझना, प्रॉपर्टी ऑफ गुड्स दे दिया, लेकिन पोजेशन मेरे पास है, तो ऐसे इसमें अगर वैलिड सेल हो, मतलब मैं सब सेल करूं, खुद सेलर सब सेल करे तो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। दूसरे केस में अपन ने क्या देखा था, जिसके अंदर बेटा समझिए बात को, जिसके अंदर क्या होता है एस्टॉपल नहीं, ऑब्टेनिंग पोजीशन, मतलब जहां पे पोजीशन पहले आता है प्रॉपर्टी बाद में आती है। मैं अगर वो पोजीशन गुड्स मेरे पास आया है और सेलर के परमिशन के द्वारा मैंने पोजीशन लिया और मैं उसको अगर सब सेल कर दूं तो क्या चलता है? अरे शत प्रतिशत चलता है बेटा, शत प्रतिशत चलता है। मैं अगर बात करूं आपके साथ, ध्यान दीजिए, समझिए बात को, सुनिए। मैं अगर कहूं आपके साथ कौन सी चीज, अगर मैं कहूं बेटा आपके साथ नेक्स्ट वाली चीज इफेक्ट ऑफ एस्टॉपल। एस्टॉपल का मतलब क्या होता है? बताना, दर्शाना, उस चीज को बोला जाता है एस्टॉपल करके। मैं वो रिप्रेजेंट कर रहा हूं जो मैं एक्चुअल में हूं नहीं, तो उस चीज को बोला जाता है एस्टॉपल। क्या बोला जाता है? एस्टॉपल। और अगर एस्टॉपल के द्वारा अगर गुड्स बेचे जाते हैं तो क्या वो वैलिड टाइटल देके जाते हैं क्या? मुझे एक बात बताइए। हाँ, वो वैलिड टाइटल देके जाते हैं। समझे बात को। नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज अनपेड सेलर से रिलेटेड बात करूंगा कि अच्छा अभी हमारा नेक्स्ट आता है अनपेड सेलर। अब ये अनपेड सेलर का क्या मतलब है? अनपेड सेलर का अब इससे रिलेटेड यूनिट नंबर फोर आप डिटेल में देखोगे, है ना, डिटेल में एकदम आप देखने वाले हो, समझिए बात को। अनपेड सेलर का मतलब ये होता है बेटा, अनपेड सेलर का, कि अगर कोई पर्टिकुलर व्यक्ति ने गुड्स को बेचा है सामने वाले व्यक्ति को, लेकिन सामने वाला व्यक्ति, सुनना बात को, लेकिन सामने वाला व्यक्ति, लेकिन सुनना, सामने वाले व्यक्ति ने मुझे अब तक पेमेंट नहीं किया है, तो मैं क्या कहलाया जाऊंगा? मैं अनपेड कहलाया जाऊंगा, अनपेड सेलर। बराबर सर, आप अनपेड सेलर कहलाए जाओगे। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर, ऐसे सिचुएशन के अंदर अगर अनपेड सेलर गुड्स को किसी और व्यक्ति को बेचता है तो क्या ये वैलिड टाइटल दिया जाएगा? बिल्कुल वैलिड टाइटल मिलेगा, बिल्कुल वैलिड टाइटल मिलेगा, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। फिर बोला गया कुछ अदर प्रोविजंस के अंदर भी सेल हुआ तो वैलिड माना जाता है। जैसे अगर यहाँ पे बात किया ऑफिशियल रिसीवर, मतलब क्या होता है, जब व्यक्ति बेटा इंसॉल्वेंट होता है ना, तो कोर्ट क्या करता है, उसके भी आप में रिसीवर को अपॉइंट करता है। वो रिसीवर का काम होता है कि जो व्यक्ति इंसॉल्वेंट हुआ है उसके असेट्स को बेचना, उससे पैसा रिकवर करना, और बेटा क्या करना, समझिए बात को ध्यान दीजिए, और लाइबिलिटीज को पूर्ण करना। तो सीधी सी बात है, जब वो असेट को बेचेगा तो वो ओनर नहीं है, फिर भी वो असेट को बेच रहा है, तो क्या सामने वाले को वैलिड टाइटल जाता है? हाँ, सामने वाले को वैलिड टाइटल जाता है। सेकेंड वाली चीज, अगर कोई पर्टिकुलर व्यक्ति जिसको गुड्स मिल गए, याद करना क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट वाला केस, आपने बहुत ढूंढा लेकिन आपको ट्रू ओनर नहीं मिला, फिर आप सोच रहे हो यार पेरिशेबल नेचर का गुड्स है, गुड्स खराब हो जाएंगे, तो आप उसको किसी व्यक्ति को बेच देते हो, आप उसको किसी व्यक्ति को बेच देते हो, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर क्या ये वैलिड टाइटल जाएगा? बिल्कुल बिल्कुल ये वैलिड टाइटल जाएगा, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। लेकिन आपको वो पैसे ट्रू ओनर को लौटाने होंगे। और आखिरी में बोला गया है बेटा, समझिए बात को, कि अगर पॉनर और पॉनी का कंसेप्ट होता है यहाँ पे, जैसे देखो sale by the pawnee can convey the good title to the buyer करके, मतलब अगर आपने कोई पर्टिकुलर स्पेसिफिक पर्पस के लिए किसी व्यक्ति को गुड्स दिए थे और वो पर्टिकुलर व्यक्ति को आप मान लीजिए आप पैसा नहीं दे रहे हो, या मान लीजिए कोई भी दूसरी सर्कमस्टांसेस एग्जिस्ट होती है, उसमें ही आप कहते हो कि आप इसको गुड्स बेच दो करके मेरे भी आप में, जो भी पैसे आएंगे उसमें से कमीशन काट के मुझे लौटा देना, तो ऐसे इसमें वो वैलिड टाइटल को बिल्कुल बिल्कुल दे सकता है। ये आपके इंटर का पार्ट बनता है ना, ये आपके ca इंटर के लॉ के सिलेबस में आपको पढ़ाया जाता है, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। परफेक्ट है, एब्सोल्युटली परफेक्ट। आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात बता दूं बेटा कि आपके लिए आपकी बाहुबली टीम आरटीपी एमटीपी बैच लेके आ रही है, पीवाईक्यू बैच ला रही है Unacademy के प्लस के ऊपर। इसके लिए आपको प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना होता है, Unacademy के प्लस के ऊपर ये वाली बैच आ रही है, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। ये उसका टाइम टेबल है बेटा, बस यहाँ पे सिक्स पी एम का भी आप ध्यान रखिएगा कि मेरा शाम में, शाम के समय मेरा क्लास है। और Unacademy का सब्सक्रिप्शन अगर आप ले तो जरूर से आईजी सर के कोड का इस्तेमाल कीजिए, इस कोड का इस्तेमाल कीजिएगा। Unacademy Subscription लेते वक्त जरूर से एक्नॉलेज दीजिएगा कि आपको हमारी टीचिंग पसंद आ रही है और आपको एकदम बढ़िया तरीके से समझ में आ रहा है। अगर आपको लॉ से सही में प्यार हुआ है बेटा तो जरूर से इस पर्टिकुलर कोड का प्रयोग कीजिएगा। आप कोई भी Unacademy का सब्सक्रिप्शन आप या आपके रिलेटिव लेते हैं तो आप इसमें आईजी सर के कोड का प्रयोग कर सकते हैं। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ नेक्स्ट, अगर मैं कहूं, सुनिए बात को ध्यान दीजिए, performance of the contract of sale करके। अब ये क्या होता है performance of the contract of sale? आप सभी लोग जानते हैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आप सब लोगों ने पढ़ चुका है, स्पेशल 26 ऑलरेडी 16 तारीख से आने भी वाला है, ये भी चीज पता है। अच्छा मैं आपके लिए, सुनिए ना बात को, मैं बताऊं आपको मैं क्या सोच रहा था, रुको एक मिनट, मुझे एक बात बताइए, मुझे एक बात बताइए, मैंने एक आपके लिए नाइन आवर्स का, नाइन आवर्स का मैंने आपके लिए एक मैराथन प्रिपेयर किया हूं, है ना, मैंने आपके लिए एक मैराथन प्रिपेयर किया हूं बेटा इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का। किसका? इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का लॉन्ग मैराथन प्रिपेयर किया हूं। मुझे आप एक बात बताइए, इसको हम लोग अगर ये रेडी हो गया, हाँ ये रेडी हो गया, इस चीज का ध्यान रखना, ये रेडी हो गया। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि इसको मैं अभी मई में पब्लिश करवाऊं या अगर आपको चाहिए तो मैं अप्रैल में भी करवा सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं ये क्या सोच रहा हूं कि स्पेशल 26 होने देता हूं। अब ये देखिए, ये केवल 9 घंटे का है ना, तो स्पेशल 26 अपने 26 घंटे का है, है ना, और ये 9 घंटे का है, तो ऐसे इसमें पहले एक मेजर रिविजन होंगी डिटेल में, और उसके बाद जब आप इससे फास्ट फास्ट तरीके से पढ़ लेंगे तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं जाने वाली, कोई दिक्कत नहीं जाने वाली। और फिर मैं आपको एग्जामिनेशन के लिए जब तैयारी कराऊंगा ना बेटा, तो उसके अंदर मैं 5 घंटे के अंदर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट करवाऊंगा, 5 घंटे के अंदर, समझ रहे हैं सर? इतना टाइम का डिफरेंस कैसे होता है? ओरिजिनली आपने 50-60 घंटे लगाए, उसके बाद सर आप 26 घंटे में, मतलब आधा, फिर उसके बाद और लिटरली 1/3 कर दिया, 1/3 के बाद उसके बाद और आधा कर दिया, समझ रहे बात को? मतलब ये इससे क्या होता है, इसे एफिशिएंसी बोला जाता है। धीरे धीरे जब हम कोई चीजों को पढ़ते हैं ना बेटा, तो हमारा कॉन्फिडेंस वो टॉपिक के ऊपर बढ़ना चालू हो जाता है, और उसी कारण आपको रिकॉल फास्ट होगा, और रिकॉल अगर फास्ट हुआ तो फिर तो टेंशन लेने की कोई बात ही नहीं है, और उसके अंदर सारी चीजें एकदम इफेक्टिव तरीके से होती है फिर, है ना। कूल है, एब्सोल्युटली कूल। चलिए फैंटास्टिक, आइए ध्यान दीजिए, स्पेशल 26 के बाद, स्पेशल 26 के बाद ठीक है, मतलब अप्रैल में शुरुआत में डलवा दूंगा ना, अप्रैल में शुरुआत में डलवा दूंगा, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, ओके परफेक्ट है। आइए ध्यान दीजिए, समझिए बात को। अब मैं अगर बात करूं performance of contract of sale की, जो आपका कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हुआ है, ऑब्वियस सी बात है अब आपको इसको परफॉर्म करना होगा। याद करना बेटा, इंडियन इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंदर भी, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंदर भी हमको कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करना होता है, है ना। हमको कॉन्ट्रैक्ट को क्या करना होता है, जल्दी से बोलो, हमको कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करना होता है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंदर भी। उसी प्रकार से अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे भी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल को हमें क्या करना होता है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल को हमें परफॉर्म करना होता है। परफॉर्म हम कैसे करेंगे, तो सीधी सी बात है, गुड्स की डिलीवरी एक उसका असेंशियल पार्ट होगा, है ना। परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में होता है कि गुड्स से रिलेटेड टर्म होते हैं, तो सामने वाले व्यक्ति को पेमेंट देना होता है, हम उसको गुड्स की डिलीवरी करते हैं। प्रॉपर्टी आप पहले करो बाद में करो, कभी भी करो ट्रांसफर, वो तो आपके आपके आपसी जो भी कॉन्ट्रैक्ट है उसके ऊपर डिपेंड करता है वो। लेकिन मेनली ये वाली चीज प्रॉपर्टी से रिलेटेड, मतलब सॉरी डिलीवरी से रिलेटेड और पेमेंट से रिलेटेड बात होती है। डिलीवरी का मतलब क्या होता है, जब आप पोजीशन को ट्रांसफर करते हो। जैसे फॉर एग्जांपल ध्यान दीजिए, समझिए बात को, अगर मैं कहूँ आपके साथ बेटा ये आपका पार्सल है ना, ये क्या है, ये आपका पार्सल है, तो ऐसे इसमें अगर मैं बात करूं, इसमें मैं अमेजॉन को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं आपके साथ, मैं अगर ये पर्टिकुलर पार्सल को जाके डिलीवर करता हूं तो मैंने क्या किया, मैंने पोजीशन दिया, समझना बात को, मैंने क्या किया बेटा, मैंने पोजीशन दिया। और मैं अगर बात करूं आपके साथ, सुनिए, और मैं अगर बात करूं आपके साथ, मैं सामने वाले व्यक्ति से पेमेंट लेता हूं, मैं सामने वाले व्यक्ति से बेटा क्या लेता हूं, मैं सामने वाले व्यक्ति से पेमेंट लेता हूं, तो ऐसे इसमें वो सामने वाले व्यक्ति का भी क्या ऑब्लिगेशन हो गया, क्या पूरा सामने वाले व्यक्ति का भी ऑब्लिगेशन हो गया पूरा, बिल्कुल बिल्कुल हो गया। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। तो मैं इस चीज को क्या कहता हूं, ये performance of contract of sale की कैटेगरी में आता है और इसे डिलीवरी बोला जाता है। डिलीवरी का मतलब सिंपल सा मतलब होता है कि जब आप पोजीशन को ट्रांसफर करते हो, possession is taken through the unfair means, unfair means तो वहां पे डिलीवरी नहीं होती है, मतलब आपने छीन वीन लिया बेटा, समझिए बात को, आपने छीन वीन लिया, अनफेयर मीन्स से लिया तो ये बिल्कुल वैलिड पोजीशन नहीं है। हाँ, लेकिन सही तरीके से वॉलेंटरी में ट्रांसफर करता हूं तो जम जाता है। फिर duties of the buyer and seller से रिगार्डिंग बात करूंगा। अब duties of the buyer and seller क्या होता है, बायर की ड्यूटी होती है बेटा पे करो गुड्स से रिलेटेड, और सेलर की ड्यूटी होती है डिलीवर करो, है ना। और बायर की ड्यूटी है to accept and pay for the goods करके, इस चीज का आप ध्यान रखना। ऑब्वियस सी बात है, इससे ज्यादा क्या क्या डिलीवरी होंगी, है ना, है ना। चलिए मैं अगर बात करूं आपके साथ, समझिए बात को, ठीक है। बड़े बड़े नहीं नहीं बेटा, वो उस दिन क्या हुआ कि हमें छोटे छोटे नोट नहीं दिखे, दिक्कत ये हो गई कि अब क्या करें, तो फिर हमने सोचा कि हमारी इतने दो दो सौ तीन सौ साल की जो जमा पूंजी है उसको एक साथ आपके सामने बता दूं, है ना, बस बाकी और कुछ नहीं, ठीक है। चलिए मैं अगर बात करूं आपके साथ, सुनिए बात को ध्यान दीजिए, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर मैं क्या कहूंगा, ये एग्जाम्पल के लिए रखा हूं मैंने वहां पे एग्जाम्पल दे, उस दिन कितने ढूंढा भाई, मिला ही नहीं, है ना। बच्चों ने बोले हाँ है ही नहीं करके हंस रहे थे, हाँ हाँ, ठुकरा के मेरे एग्जाम्पल को मेरा इंतकाम देखोगे। चलिए अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, देखिए payment and delivery are concurrent condition. Concurrent का मतलब क्या होता है, कॉन्करेंट का मतलब होता है साथ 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 है, है ना, साथ साथ, साथ साथ से रिगार्डिंग बात कर रहे हैं, मतलब इसका क्या कहना है समझिए बात को, ध्यान दीजिए। मैं अगर बात करूं आपके साथ, देखिए इनका कहना है कि जो पेमेंट और डिलीवरी ऑफ गुड्स है ना, जो पेमेंट और डिलीवरी ऑफ गुड्स है, ये क्या है बेटा, ये कॉन्करेंट कंडीशन है, ये साथ साथ में परफॉर्म होनी चाहिए। उस पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड ये बात हुई है, है ना, उस पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड बात हुई है, वो आपस में क्योंकि वो कॉन्करेंट कंडीशन है तो वो होना ही चाहिए परफॉर्मेंस। अदरवाइज याद करना रेसिप्रोकल प्रॉमिस का एक मैंने आपको कंसेप्ट पढ़ाया था इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंदर, मैं नहीं जानता कितने लोगों को याद है या नहीं, जहां पे मैंने आपको बताया था कि you are not bound to deliver the goods unless and otherwise सामने वाला व्यक्ति is ready to pay for it करके, मतलब आप गुड्स को बेटा मतलब डिलीवर नहीं करोगे अगर सामने वाला व्यक्ति, अगर सामने वाला व्यक्ति, अगर सामने वाला व्यक्ति उस चीज के लिए पे करने के लिए रेडी नहीं है तो, ठीक है। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ rules regarding the delivery of the goods से रिलेटेड, सबसे पहला डिलीवरी के रिगार्डिंग बात हुई है। डिलीवरी का मतलब सीधी सी बात होती है कि गुड्स को आप सामने वाले व्यक्ति के पोजेशन में देना। पोजेशन शब्द का आना बहुत ज्यादा जरूरी है, पोजेशन को हाईलाइट करके रखिएगा सब लोग अपने बुक के अंदर, ये पोजेशन शब्द का आना बहुत ज्यादा जरूरी है of the buyer of any person authorised to hold them on the behalf करके, या किसी भी ऐसे व्यक्ति को देना बेटा जो उसके बिहाफ में होल्ड कर सकते हैं, ठीक है। Second to effect, effect of a part delivery के, पार्ट डिलीवरी का क्या मतलब होता है समझिए बात को। मैं अगर कहूं आपके साथ, मैं अगर कहूं आपके साथ कि दो चीजें डिलीवर करना था या एक ही चीजें अलग अलग लॉट्स में डिलीवर करना था, लेकिन आपने एक ही मतलब पार्ट डिलीवर किया है ना। जैसे अगर मैं कहूं आपके साथ, ये देखिए इतने चीजें डिलीवर करने थे, ये दो चीजें डिलीवर करना था, आपने केवल एक ही चीज को डिलीवर किया, मतलब मैं कहूंगा ये पार्ट डिलीवरी हुई, फुल डिलीवरी हुई क्या? नहीं सर ये फुल डिलीवरी नहीं हुई, तो इस चीज को पार्ट डिलीवरी बोला जाता है। तो पार्ट डिलीवरी का क्या मतलब होता है, सीधी सी बात यह है बेटा, मतलब अगर पार्ट डिलीवरी ऐसा दर्शाए कि ये तो फुल डिलीवरी का एक पार्ट है करके, मतलब ये तो फुल डिलीवरी को डिनोट कर रहा है, है ना, ऐसा दर्शाता है वो, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर समझ जाना बात को, ऐसे सिचुएशन के अंदर समझ जाना कि फुल डिलीवरी इफेक्ट हो चुकी है। लेकिन डिलीवरी अगर मैं बात करूं, लेकिन यहां पे अगर आप चाहते हो कि सेपरेट सेपरेट जाए करके, मतलब जब एक पर्टिकुलर चीज डिलीवरी में तो ऐसा लग रहा था कि ये सेपरेट सेपरेट डिलीवरी के बारे में बात कर रहे हैं, तो आप अकॉर्डिंगली उसको वैसा भी समझ सकते हैं। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ बायर में अप्लाई फॉर द डिलीवरी, यहाँ पे बायर को अप्लाई करना होता है कि अरे भैया, अरे सुनो ना, अरे भैया क्या करो, मेरे को गुड्स की डिलीवरी करो करके, मेरे घर पे टीवी लगाओ, मेरे घर पे एसी भिजवाओ। अगर आपने कोई चीज को परचेस किया है तो ये आपकी जिम्मेवारी है, ये किसकी जिम्मेवारी, सेलर की जिम्मेवारी नहीं बनती गुड्स को देना। Buyer has to apply for the delivery of goods, इस चीज का आप ध्यान रखना। Buyer has to apply for the delivery of goods, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, समझिएगा बात को। फिर यहाँ पे क्या बोला गया, place of delivery. Usually place of delivery कहां पे होती है, प्लेस ऑफ डिलीवरी डिपेंड करता है केस टू केस के ऊपर, ये डिपेंड करता है केस टू केस के ऊपर, समझिए बात को। मतलब जो भी दोनों में पार्टी आपस में बैठ के डिसाइड करती है वो पर्टिकुलर केस इसके अंदर आ जाता है। ये इंप्लाइड भी हो सकता है, ये एक्सप्रेस भी हो सकता है। एक्सप्रेस जनरली होता है लेकिन ये इंप्लाइड भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर। अब मैं अगर बात करूं अपार्ट फ्रॉम सच कॉन्ट्रैक्ट, लेकिन ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को छोड़े, अब समझिए बात को, ध्यान दीजिएगा, है ना, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को अगर आपने छोड़े बेटा तो यूजुअली प्लेस ऑफ डिलीवरी जो भी होती है वो आपका मान लिया जाता है। जैसे किराना की शॉप है, आपने उनको फोन किया, भैया भैया मेरे घर पे है ना, एक काम करो, मेरे घर पे 10 किलो शक्कर भिजवाओ, तो आपने बोला मेरे घर पे भिजवाओ तो प्लेस ऑफ डिलीवरी आपका घर, लेकिन आपने बोला 10 किलो शक्कर पैक करके रखो, अब पैक करके रखो बोला तो उसका दुकान बनती है प्लेस ऑफ डिलीवरी, क्योंकि जनरल सेंस में उसकी दुकान ही प्लेस ऑफ डिलीवरी माना जाता है अनलेस अदरवाइज स्पेसिफाइड। बोलो जल्दी से, अनलेस अदरवाइज स्पेसिफाइड। क्या आप ये चीज को समझे? कम ऑन एवरीवन, क्या आप इस पर्टिकुलर चीज को समझे? सभी लोग बताएं मुझे, है ना, सभी लोग बताएं। यस, चलिए मैं अगर बात करूं आपके साथ टाइम ऑफ डिलीवरी का क्या मतलब होता है। टाइम ऑफ डिलीवरी का मतलब होता है कौन सा समय, जब आपको यहाँ पे कौन सा समय होना चाहिए डिलीवरी का, तो कोई भी समय चल सकता है बेटा, बस but no time for sending them is fixed, the seller is bound to pay them for the reasonable price करके। मतलब क्या, सीधी सी बात यह है बेटा कि जैसे अगर आपने एक्सप्रेसली फिक्स करके रखा है, समझिए बात को ध्यान दीजिए, अगर आपने एक्सप्रेसली फिक्स करके रखा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपने एक्सप्रेसली फिक्स नहीं करके रखा है तो ऐसे सिचुएशन के अंदर रीजनेबल टाइम के अंदर हो जाना चाहिए जितना समय लगता है। एक चीज ध्यान रखना, आज आपका यूनिट थ्री कंप्लीट हो जाएगा, ट्यूसडे को आपका यूनिट फोर होगा क्योंकि मंडे को आपका इट्स लॉ एंगल होने वाला है ना, तो ट्यूसडे को यूनिट फोर भी आपका हो जाएगा, एक ही दिन का सेशन है वो भी, तो केवल और केवल एक दिन अब बचा है हमारा सोगा के रिवीजन का। आज का कौन सा सात लेक्चर है, आठ लेक्चर में SOGA Revision कंप्लीट और दो लेक्चर में super fast revision complete. Unit one unit two एक बार में करवाया, अभी मुझे करवाना है आपको यूनिट थ्री और यूनिट फोर एक दिन में, थोड़ा सा टफ होगा लेकिन कर लेंगे यार, कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर, ठीक है। चलिए अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, देखिए time for the tender of delivery, time for tender offer of delivery से रिलेटेड बात कर रहा है, तो सीधी सी बात है कौन से समय आपने डिलीवरी के लिए अप्लाई करना चाहिए, तो रीजनेबल समय जो बिजनेस आवर्स होते हैं आप उसी के अंदर आप रात में दो बजे बोल रहे हैं सामने वाले व्यक्ति, अरे डिलीवरी ले लो करके, अरे फटके खाओगे काय का डिलीवरी ले लो बेटा, है ना, डिलीवरी छोड़ो फटके पड़ जाएंगे आपको। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर रीजनेबल आवर होना चाहिए। नॉर्मली जो बिजनेस का समय होता है सुबह नौ बजे से लेकर शाम में सात बजे तक या सुबह दस बजे से लेकर शाम में सात बजे तक, केवल और केवल वही रीजनेबल आवर हो सकता है, इस चीज का आप ध्यान रखना, वही रीजनेबल आवर हो सकता है बेटा टाइम फॉर द डिलीवरी से रिलेटेड, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। क्या आप ये चीज को समझे? कम ऑन एवरीवन। अब यहाँ पे बात करते हैं कि कौन एक्सपेंसेस उठाएगा, एक्सपेंसेस कौन उठाएगा गुड्स को डिलीवर करने के, तो अनलेस अदरवाइज स्पेसिफाइड, अगर आपने कोई मतलब आप लोगों के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट या आपने लोगों ने कोई भी चीज नहीं बोली गई है, तो यहाँ पे लिखा जाता है डिलीवरेबल स्टेट, तो ऐसे इसमें बॉर्न बाय द सेलर करके, सेलर को। अब मैं आपको एक बात बताऊं, ये बायर लोग है ना जानबूझ के क्या करते हैं, दुकान के वहां पे लिख के रखते हैं डिलीवरी चार्जेस एक्स्ट्रा लगेगा, क्योंकि वो जानते हैं कि एक्चुअल में सही मायने में तो डिलीवरी चार्जेस उनको उठाना पड़ता है, इंक्लूसिव ऑफ एवरीथिंग होता है, तो वो जानबूझ के अलग से स्पेसिफाई कर देते हैं कि डिलीवरी चार्जेस अलग से लगेगा। समझ रहे बात को, है ना? क्यों? क्योंकि वो एक्सप्रेस तरीके से बोलना चाहते हैं कि हम आपसे डिलीवरी चार्जेस लेंगे अगर आप हमारे यहाँ पे कोई भी ऑर्डर को प्लेस करते हो तो। क्या आप इस चीज को समझे? बताइए मुझे, क्या आप इस पर्टिकुलर चीज को समझे? कहने का तात्पर्य बहुत ज्यादा सेम है, कहने का तात्पर्य बहुत ज्यादा सेम है, और वो कौन सा?
वो ये बेटा कि डिलीवरी जो भी एक्सपेंसेस होता है डिलीवरी के, ये कौन बॉन्ड करेगा, ये केवल और केवल सेलर को बॉन्ड करना होता है, इस चीज का ध्यान रखना। अगर रॉन्ग क्वांटिटी में गुड्स की डिलीवरी हो जाती है, अब देखिए इसके अंदर बहुत जबरदस्त चीज है, मान लीजिए रॉन्ग क्वांटिटी में गुड्स की डिलीवरी हो जाती है, जैसे अगर मैं बात करूं आपके साथ तो रॉन्ग क्वांटिटी है ना, एक मिनट रुकना, हाँ देखो अगर रॉन्ग क्वांटिटी में गुड्स की डिलीवरी होती है तो ऐसे इसमें क्या हो सकता है, समझिए बात को, ऐसे इसमें एक छोटा सा चार्ट अपन लोग बना सकते हैं। मान लीजिए 100 केजी आपने बुलाया था और उसके उसने 70 केजी भेजा, तो ऐसे इसमें आप 70 केजी को क्या कर सकते हैं, आप 70 केजी को एक्सेप्ट कर सकते हैं और इसके लिए आप पे करोगे कौन से चीज से रिलेटेड, कॉन्ट्रैक्ट प्राइस से रिगार्डिंग, है ना, कॉन्ट्रैक्ट प्राइस से रिगार्डिंग। फिर दूसरा ऐसा भी हो सकता है बेटा उसने आपको 120 किलो भिजवा दिया, हो सकता है ना ऐसा, क्या ऐसा हो सकता है कि उसने आपको 120 किलो भिजवा दिया, तो आप क्या करोगे, 100 किलो को एक्सेप्ट करोगे कॉन्ट्रैक्ट प्राइस के इससे और 20 किलो को आप रिजेक्ट करोगे, है ना, 20 किलो को आप रिजेक्ट करोगे। अब यहां पे दूसरी चीज ऐसी हो सकती है कि पूरे के पूरे 70 किलो को आपने क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, पूरे के पूरे 70 किलो को आपने रिजेक्ट कर दिया, ऐसा भी बिल्कुल बिल्कुल हो सकता है। तो अगर रॉन्ग क्वांटिटी में डिलीवर होती है तो एक तो आप 70, मान लीजिए 100 किलो ऑर्डर किया था, 70 किलो आया, तो 70 किलो को आपने एक्सेप्ट कर लिया, पे कर लिया कॉन्ट्रैक्ट प्राइस के अनुसार, 120 किलो आया, 100 किलो को एक्सेप्ट किया, 20 केजी को वापस कर दिया और ऐसे इसमें कॉन्ट्रैक्ट प्राइस के हिसाब से पे किया। दूसरा 70 केजी आया तो आपने पूरा के पूरा रिजेक्ट कर दिया, ऐसी वाली चीज भी इसके अंदर आ जाती है। तो इसको बोला जाता है डिलीवरी ऑफ रॉन्ग क्वांटिटी करके। क्या बोला जाता है, आपने गलत क्वांटिटी में अगर आपने सेलर को गुड्स को डिलीवर किया है तो ऐसे इसमें क्या क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे where the seller delivers to the buyer quantity less than less than he contracted, the buyer may reject them, but if the buyer accept goods shall be delivered, he shall pay for the them at the contract rate करके, जो भी आपका कॉन्ट्रैक्ट रेट होगा उस चीज में एक तो आप रिजेक्ट कर सकते हो या कॉन्ट्रैक्ट रेट के हिसाब से पे कर सकते हो। लेकिन जहां पे समझिए बात को गुड्स की क्वांटिटी लार्जर है तो ऐसे इसमें ही में एक्सेप्ट इंक्लूडेड एंड यहाँ पे क्या बोला गया, ही may reject the whole, या दूसरा ये इंक्लूड कर सकता है कॉन्ट्रैक्ट को, मतलब 70 किलो को 100 किलो को एक्सेप्ट किया और 20-30 किलो जितने भी एक्स्ट्रा है उसको रिजेक्ट कर दिया, या दूसरा बेटा पूरे इसको एक साथ रिजेक्ट कर दिया। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर क्या बोला था जाता है, अगर वो एक्सेप्ट करता है, अगर वो एक्सेप्ट करता है तो ऐसे इसमें उसको पे करना होता है कौन से वो पर्टिकुलर प्राइस के लिए, जो भी आपका कॉन्ट्रैक्ट प्राइस बनता है ना, वो जो भी आपका कॉन्ट्रैक्ट प्राइस बनता है उस पर्टिकुलर चीज के लिए। बेसिकली चार्ट के अंदर पूरी चीजें अपन ने कवर कर दी थी, है ना। अब देखिए यहाँ पे क्या बोला गया, अब नेक्स्ट वाली चीज के अंदर where the seller delivers the buyer the goods he contracted to sell mixed with the goods of the different description. जैसे आज ही हमने क्वेश्चन किए थे जिसके अंदर क्या होता है बेटा, बड़ा मतलब मान लीजिए बड़ा चावल का जो दाना है वो उसके साथ वो छोटे चावल के दाने मिक्स कर दिए जाते हैं, तो मतलब मिक्सिंग ऑफ गुड्स होता है। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर अगर मैं बात करूं तो बायर एक्सेप्ट कर सकता है which are in accordance with the contract, लेकिन उसको अलग करना डिफिकल्ट है, तो पूरा के पूरे इसको आप क्या कर दो, पूरे के पूरे इसको आप रिजेक्ट कर दो करके, ऐसा इस चीज का कहना है। बहुत जबरदस्त, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है डिलीवरी और इन रॉन्ग क्वांटिटी वाला, है ना, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। चले बात को, चलिए आइए ध्यान दीजिए, आखिरी तीन पेजेस हमारे बचते हुए इंस्टॉलमेंट डिलीवरीज। इंस्टॉलमेंट डिलीवरीज का क्या मतलब होता है कि अगर आप चाहो तो क्या आप गुड्स को इंस्टॉलमेंट में डिलीवर कर सकते हो क्या? बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हो, अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट कहता है तो। अगर नहीं कहता बेटा आपका कॉन्ट्रैक्ट, तो ऐसे इसमें पूरे गुड्स को एक साथ डिलीवर करना सेलर की जिम्मेवारी होती है, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। मैं क्या कह रहा हूं, देखो जहां पे अगर एग्री किया है आपने तो आप स्मॉल क्वांटिटीज में एक्सेप्ट कर सकते हो, लेकिन आपने ऐसा कुछ भी एग्री नहीं किया तो ऐसे इसमें आपको पूरे क्वांटिटी को एक साथ भेजना होगा। कौन से व्यक्ति को? सेलर को एक साथ भेजना होगा, ऐसा इस चीज का मतलब होता है। अब मैं अगर बात करूं डिलीवरी टू द कैरियर करके, मतलब जब आप गुड्स को डिलीवर करते हो कैरियर को, तो ऐसा सिचुएशन के अंदर समझिए बात को, subject to the terms the delivery of the goods to the carrier for the transmission means delivery to the buyer करके। मतलब देखिए जहां पे आपने राइट ऑफ डिस्पोजन को अपने पास नहीं रखा है, जहां पे सेलर ने राइट को अपने पास नहीं रखना है, गुड्स को डिस्पोज करने का जो अधिकार है वो अपने पास नहीं रखता है, तो ऐसे इसमें अगर आप बेटा समझिए बात को, अगर आप ट्रांसपोर्टर को गुड्स देते हो, ट्रांसपोर्टर को गुड्स देते हो, तो वो ऐसा माना जाता है कि आपने बायर को ही गुड्स हैंड ओवर कर दिया है ना। तो अगर आप चाहते हो उसके ऊपर कंट्रोल रखना, अगर आप अनपेड हो और आप चाहते हो, अनपढ़ नहीं अनपेड बोला मैंने, है ना, अगर आप अनपेड हो तो ऐसे इसमें आप कंट्रोल रखना चाहते हो तो आप क्या करो, वहां पे आप वहां पे रिस्ट्रिक्शन डाल के रखो कि बायर, मतलब जो बायर के पास गुड्स तभी जाएंगे जब पेमेंट होगा उस पर्टिकुलर चीज का। मैं अगर बात करूं आपके साथ, ध्यान दीजिए, समझिए बात को, सुनिए। Deterioration during the transit, deterioration during the transit का क्या मतलब होता है कि ड्यूरिंग द ट्रांजिट अगर हमारे गुड्स खराब हो जाते हैं, डिटोरिएट हो जाते हैं, समझ रहा बात को ध्यान रखना, ड्यूरिंग द ट्रांजिट हमारे गुड्स डिटोरिएट हो जाते हैं, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर समझिए बात को ध्यान दीजिए, है ना, डिटोरिएशन ड्यूरिंग द ट्रांजिट, है ना, मैंने आपको बतवाया था क्या कि हमारे जो प्रणव सर है बेटा, इन्होंने मुझे क्या भिजवाए थे, इन्होंने मुझे एप्पल भिजवाए थे, है ना, जब ये गए थे कहाँ पे, जब ये गए थे गुलाबों की खोज में वादियों में, है ना, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर एप्पल डिटोरिएट हो जाते हैं, अगर एप्पल खराब हो जाता है, एप्पल डिटोरिएट हो जाते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में रिस्क को कौन बेयर करेगा, बोलो जल्दी से, रिस्क को बेयर करेगा बेटा कौन, जनरली पीपी सर बेयर करेंगे, अनलेस अदरवाइज एग्रीड, है ना, सॉरी गुड्स को एक्चुअली कौन बेयर करेगा, ये बायर बेयर करेगा, मतलब आईजी सर बेयर करेंगे, लेकिन अनलेस अदरवाइज एग्रीड है तो फिर प्रणव सर भी बेटा बिल्कुल बिल्कुल क्या करेंगे, प्रणव सर भी समझिए बात को ध्यान दीजिए, प्रणव सर बेयर करेंगे। सुनिए, एप्पल का रिस्क उठाएगा कौन? एप्पल का रिस्क बेटा आईजी सर उठाएंगे, एप्पल खराब होने का रिस्क आईजी सर उठाएंगे, लेकिन अनलेस अदरवाइज एग्रीड होते हैं मेरे और प्रणव सर के बीच में, तो प्रणव सर उठवाएंगे इस पर्टिकुलर चीज का रिस्क। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, समझे बात को, कम ऑन एवरीवन, है ना। मैं अगर बात करूं आपके साथ buyer, buyer right to examine the goods करके, जब गुड्स की डिलीवरी होती है तो ऐसे सिचुएशन में बायर के पास, समझिए बात को ध्यान दीजिए, बायर के पास राइट होता है कि वो गुड्स को एग्जामाइन करे, जो भी उसने गुड्स को ऑर्डर किया था उस पर्टिकुलर चीज को एग्जामाइन करना ये उसका अधिकार है, और अगर एग्जामिनेशन में गलत दिखाई देते हैं तो वो गुड्स को रिजेक्ट भी कर सकता है, वो गुड्स को रिजेक्ट भी कर सकता है अगर वो एज पर द टर्म्स या एज पर द कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते हैं तो। Related rule of acceptance of delivery से रिलेटेड अगर मैं बात करूं आपके साथ, देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, यहाँ पे देखो, The buyer is deemed to have accepted the goods when he intimates to the seller that he has accepted them or when the goods have been delivered to him and he does act, uh, and he does any act in relation to them which is inconsistent with the ownership of the seller, and thereafter the lapse of the reasonable time he retains the goods without intimating to the seller that he has rejected them करके। सिंपल सी बात यह है बेटा कि अगर आप एक बार गुड्स को डिलीवर कर दो, मैं सेलर को बता दूं हाँ मैंने गुड्स को एक्सेप्ट कर लिया, खत्म हो गई बात। दूसरा, मैं वो गुड्स के ऊपर कुछ ऐसे कारनामे करता हूं, मान लीजिए मैंने टी शर्ट बुलाया था, मैं टी शर्ट को पार्टी वार्टी में पहन के जा रहा बेटा, तो मैंने गुड्स के साथ ऐसा एक्ट किया जहां पे मैं कह रहा हूं कि मैं ही इसका मालिक हूं। और तीसरी वाली चीज, जब एक रीजनेबल समय बीत जाता है, जैसे आप अगर ऑनलाइन परचेस करते हैं तो एक रीजनेबल समय 15 दिन होता है रिप्लेसमेंट पॉलिसी का, अगर आप 15 दिन में रिटर्न नहीं करते तो खत्म हो गई यार बात, फिर तो कोई टेंशन ही नहीं है, फिर गया गया समय गया, तो सामने वाला व्यक्ति अज्यूम कर लेता है कि आपने गुड्स को क्या कर लिया, आपने गुड्स को खरीदा। अरे 15 दिन बहुत होते हैं ना भैया चेक करने के लिए, समझिए बात को, है ना। इस चीज के बारे में ऐसा बोला गया है। कौन है वो कंजूस लोग जिसने अभी तक लेक्चर को लाइक नहीं किया? बस बता दीजिए मुझे कौन है वो महापापी लोग जिसने लेक्चर को अब तक लाइक नहीं किया है, बोल दीजिए बस एक बार नाम ले लीजिए उन लोगों का, बस देखते हैं फिर, है ना, बताओ कि मैं हूं करके, ऐसा बताओ वहां पे। चलिए मैं अगर कहूँ यहाँ पे buyer not bound to return the rejected goods करके, इनका कहना है कि मान लीजिए अगर कोई पर्टिकुलर गुड्स आते हैं ना, अगर कोई पर्टिकुलर गुड्स आते हैं मेरे पास, समझिए बात को, कोई गुड्स आते हैं, मैंने अब ये गुड्स में क्या है, ये गुड्स में क्या है, ये गुड्स में ईयरफोन्स है, मैंने ये ईयरफोन को रिजेक्ट कर दिया बेटा, मैंने इंटीमेट कर दिया कि मैं ये गुड्स को एक्सेप्ट नहीं कर रहा, तो ये डब्बे को लौटाने की जिम्मेवारी मेरी है क्या? नहीं नहीं, मेरी नहीं है इसकी जिम्मेवारी, समझना ये मेरी नहीं है। सामने वाला व्यक्ति सेलर खुद आएगा मेरे पास और ये रिजेक्टेड गुड्स को लेके जाएगा, और ये रिजेक्टेड गुड्स को लेके जाएगा। इस चीज का आप ध्यान रखना, इस चीज का आप ध्यान रखना जो यहाँ पे बोला गया, मतलब क्या, buyer is not bound to return the rejected good, buyer is not bound to return the rejected goods, ऐसा यहाँ पे बोला गया है सेक्शन नंबर 43 के अनुसार। समझे आप बात को, सेक्शन नंबर 43 के अनुसार liability of the buyer for neglecting और रिफ्यूजिंग द डिलीवरी करके, अगर बायर, समझिएगा बात को, ध्यान दीजिएगा, बायर को गुड्स की डिलीवरी हो रही थी और वो निग्लेक्ट करता है, अरे अरे रे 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 रे।
सुनिए बात को, वो क्या करता है, वो निग्लेक्ट करता है। क्या करता है बोलो, वो निग्लेक्ट करता है या वो रिफ्यूज करता है, कौन सी चीज को रिफ्यूज करता है, गुड्स के डिलीवरी को। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर ध्यान दीजिएगा और रीजनेबल समय के अंदर वो एक्सेप्ट नहीं करे तो ऐसे इसमें समझिए बात को, he is liable to the seller for any loss occasion by his neglect. मतलब बायर ने सेलर को लॉस देना होगा, बायर ने सेलर को लॉस देना होगा कि भैया अब तो तुम इस पर्टिकुलर लॉस के लिए लायबल रहने वाले हो करके, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। समझे आप बात को, कम ऑन एवरीवन, क्या आप इस पर्टिकुलर बात को समझ रहे हैं? बहुत सिंपल सी बात है कि यार मैं गुड्स की डिलीवरी करने आया हूं, लेकिन बायर गुड्स को एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा, बायर वहां पे लेटा हुआ है, बायर वहां पे उठ ही नहीं रहा बेटा, बोल रहा है अरे मेरे को और सोने दो, गुड्स की डिलीवरी बाद में बाद में करेंगे करके। बायर वहां पे बैठा है, फ्रूट्स खा रहा है, लेकिन वो गुड्स की डिलीवरी एक्सेप्ट नहीं कर रहा। बायर टीवी देखता है बेटा, बायर छोटा भीम देख रहा है, लेकिन फिर भी वो गुड्स को एक्सेप्ट नहीं कर रहा। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर समझिए बात को, ध्यान दीजिए, क्या मैं रिस्पॉन्सिबल हूं? अरे नहीं रे सेलर रिस्पॉन्सिबल, उल्टा मेरे को जो लॉस होगा ना, मैं कहूंगा चल लाओ चल लाओ, है ना, समझ रहे बात को, चल लाओ मेरा लॉस लाओ करके, इस चीज का आप ध्यान रखना, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। क्या आपको ये चीज समझी? कम ऑन एवरीवन, क्या आपको ये पर्टिकुलर चीज समझ में आ गया सबको? अब आपको जो भी सवाल है आप मुझसे पूछ सकते हो, आस्क मी एनीथिंग सेशन। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं, Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना है, आप इस पर्टिकुलर चीज के ऊपर जस्ट एक बार स्कैन करेंगे तो आपको एक पूरी, मतलब पूरी चीजें ऑटोमेटिक हो जाती है, आपको कुछ करने की दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, आप Unacademy का कॉम्बैट स्कॉलरशिप दे सकते हैं बेटा। इस आने वाले संडे को भी Unacademy का कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है, जरूर से आईजी सर के कोड का प्रयोग कीजिएगा और आप फ्री में कॉम्बैट दे पाएंगे। आप बहुत अमेजिंग प्राइजेस जीत सकते हैं, आईपैड, एप्पल वॉचेस और बाकी भी ऐसे बहुत सारी चीजें हैं बेटा उसके अंदर, तो आप बिल्कुल बिल्कुल जीत सकते हैं। फॉलो कीजिए मुझे Unacademy के लर्निंग ऐप के ऊपर। अगर आपको Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना है और साइट के थ्रू अगर आपका आपका नहीं नहीं वो कोड नहीं, तो अगर वो क्यूआर कोड को स्कैन नहीं करते जम रहा तो साइट के ऊपर आइए, unacademy डॉट कॉम के ऊपर आइएगा। उसके बाद सिलेक्ट कीजिएगा ca foundation अपने गोल के अंदर और यहाँ पे कीजिएगा गेट सब्सक्रिप्शन करके। जैसे ही आप गेट सब्सक्रिप्शन करते हैं, दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन आते हैं, प्लस या आइकॉनिक, जिसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी वीडियो के शुरुआत इसमें बता चुका हूं, ठीक है। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, प्लस के अंदर ये सारी चीजें मिलती है, आइकॉनिक के अंदर भी ये सारी चीजें प्लस की मिलती है। उसके अलावा mentorship material, doubt solving plus benefits, ये सारी चीजें आइकॉनिक में मिल जाती है आपको। अभी आइकॉनिक के अंदर कुछ स्पेशल ऑफर्स भी चल रहे हैं, ठीक है। आपको सिलेक्ट करना है यहाँ पे प्लस आइकॉनिक लाइट आ जाती है, तीन चीजें। प्लस के अंदर आपको बैचेस देखने मिलते हैं, आइकॉनिक के अंदर भी आपको बैचेस मिलते हैं, लाइट के अंदर केवल टेस्ट सीरीज होती है, इसके अंदर एमसीक्यू टेस्ट बैच है वो इसके अंदर कवर नहीं होता, समझना बात को। प्लस और आइकॉनिक के अंदर बैचेस देखने मिलते हैं, वीडियोस देखने मिलते हैं, लाइट के अंदर केवल टेस्ट सीरीज होती है। आप जब भी Unacademy का सब्सक्रिप्शन ले, कोई भी महीने का आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं इसके अंदर। और आप यहाँ पे जब रेफरल कोड पूछे तो आप यहाँ पे आईजी सर करके जैसे ही डालते हैं और अप्लाई का बटन प्रेस करते हैं तो इससे आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाता है, आप देख सकते हैं, है ना, ये वही कोड है। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ आईजी सर, आपने जैसे ही डाला ये वाली चीज हुई। फिर अगर आप प्रोसीड टू पे करते हैं, समझिए बात को ध्यान दीजिए, मान लीजिए प्लस ले रहे हैं, चौबीस महीने का सिलेक्ट किया हो और यहाँ पे प्रोसीड टू पे करते हैं तो देखो आपको एडिशन के लिए बोलता है, कॉम्बो बनाने बोलता है आपको सीए इंटरमीडिएट का।
आप प्लस या आइकॉनिक आप दोनों का कॉम्बो बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए ये है, ये प्लस का कॉम्बो है ना, ये प्लस का कॉम्बो है, मैं कॉम्बो में ऐड करता हूँ। तो यहाँ पे आप 24 महीने के लिए पूरा फाउंडेशन देख सकते हैं, आप 24 महीने के लिए पूरा इंटरमीडिएट देख सकते हैं। बेस्ट सब्सक्रिप्शन होता है। और देखिए आपकी सेविंग उन्नीस हजार कुछ की सेविंग है, आईजी सर का कोड लगाए तो आप यहाँ पे ले सकते हैं Unacademy Subscription. ठीक इसी प्रकार से आप आइकॉनिक का भी ले सकते हैं बेटा, इसी के अंदर कॉम्बो ऐड करके, है ना। आ, तो बस आज के लिए केवल इतना ही। Thank you so much once again. कुछ सोर्सेज ऑफ इमेजेस, और अगर मैं बात करूं, thank you so much once again. किसी के कोई डाउट है तो प्लीज पूछ लीजिए। शाम को क्लास है क्या सर? हाँ, आज शाम को क्लास है हमारा। आज शाम का जो क्लास है वो Unacademy के स्पेशल क्लास के ऊपर होने वाला है। करना कुछ नहीं, आपको Unacademy का लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना है। ऐप को डाउनलोड करोगे और आप वहां पे Indresh Gandhi को सर्च करना, या नहीं कुछ करना है तो लाइव चैट में एक लिंक देकर रखिए मेरे प्रोफाइल की, वो प्रोफाइल पे जाइए Unacademy के लर्निंग ऐप को डाउनलोड करने के बाद, और मुझे फॉलो जरूर कीजिएगा। और वहां पे आप मेरे लेक्चर को पाएंगे, है ना। वहां पे कम्युनिटी का टैब है, वो कम्युनिटी के अंदर मैं लेक्चर को जनरली शेयर करता हूँ, जो भी लिंक्स होती है ना वो कम्युनिटी के अंदर शेयर करता हूँ, समझे बात को। सब, वही सब कुछ है अपना इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, सब कुछ वही है बेटा, वो कम्युनिटी लिंक, इस चीज का आप ध्यान रखना, ठीक है। हाँ चलिए, प्लीज सर इस यूनिट के एंड में पैरा जो दो लाइन है उसका मतलब क्या होता है, बहुत कंफ्यूजन है। कौन से इसमें कोमल, कौन से सर आपने सोगा यूनिट वन और यूनिट टू वन शॉट ले लिया क्लास? हाँ मैंने ले लिया वन शॉट क्लास, है ना। One shot master class on unit one आपको स्पेशल क्लास के ऊपर दिख जाएगा। एक ही इसमें पूरा कंप्लीट कर लिया मैंने, वो एक ही इसमें पूरा फिनिश करवा दिया, ठीक है। चलिए आ, उसके बाद अगर आपको, आपको तो मैंने बतवाया था ना, समझिए बात को, है ना। चलिए बहुत बढ़िया सर, सिक्स पॉइंट एक बार बता दीजिए, सिक्स पॉइंट कौन सा है रे? सिक्स पॉइंट ये वाला goods in the possession of third party वाला आप बोल रहे हो यहाँ पे। Goods in the possession of third party का क्या मतलब होता है, समझिए बात को, ध्यान दीजिए। देखो goods in the where the goods at the time of the sale are in the possession of third party, मतलब याद करना कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी वाला केस जहां पे वेयर हाउस के पास है, है ना। There is no delivery unless and until such third person acknowledge to the buyer that he holds goods on that behalf. मतलब इसका मतलब ये होता है बेटा कि वो अगर, समझिए बात को, डिलीवरी आप तब तक नहीं मानोगे जब तक वो वेयर हाउस कीपर बायर को ये ना बोल दे कि हाँ अब मैं तुम्हारे भी में गुड्स को होल्ड करता हूं, तब तक जब तक कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी ना हो तब तक वो चीज को आप डिलीवरी नहीं मान सकते। ऐसा उस चीज का मतलब है, ऐसा उस पर्टिकुलर चीज का मतलब है, ठीक है। चलिए परफेक्ट है, हाँ कम ऑन एवरीवन, क्या आप इस चीज को समझे, है ना। हाँ चलिए बहुत बढ़िया। अब मैं अगर बात करूं आपके साथ, देखिए सर डिलीवरी में फिजिकल पोजीशन इंपॉर्टेंट है क्या? ऑब्वियस सी बात है, डिलीवरी में फिजिकल पोजीशन ही इंपॉर्टेंट है, है ना। डिलीवरी एक्सपेंसेस को कौन बेयर करेगा? अनलेस अदरवाइज एग्रीड, उसे, उसे सेलर को बेयर करना होता है, लेकिन जनरली ये लोग बायर से ये करवाते हैं बेटा, है ना। अगर स्पे, स्पेसिफाइड है तो बायर से किया जाता है, ठीक है। हाँ Thank you so much Khushboo ji, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आ, और बताएं, सेक्शन 44 के नीचे वाले दो लाइन, सेक्शन 44 के नीचे वाले दो लाइन कौन से, ये वाले बोल रहे हो आप, ये वाले बोल रहे हो क्या? देखो, Further that nothing in the section shall affect the rights of the seller where the neglect or refused of the buyer to take the delivery amounts to the repudiation of a contract करके। इसका मतलब है कि ये जो जो बायर ने निग्लेक्ट किया है ना, तो इसमें देखो टेंडर ऑफ परफॉर्मेंस हुआ, टेंडर ऑफ परफॉर्मेंस में अगर सामने वाला व्यक्ति एक्सेप्ट नहीं करता है तो सेलर क्या कॉन्ट्रैक्ट को रिजेक्ट कर सकता है, क्या रेप्यूडिएट कर सकता है, कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकता है। और अगर वो कैंसिल को रेप्यूडिएट का, अगर वो कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करता है, रेप्यूडिएट करता है, तो ऐसे सिचुएशन के अंदर वो बायर को कुछ, मतलब मैं अगर सही मायने में बताऊं तो कोई अफेक्ट नहीं होता यहाँ पे, कोई कोई मतलब चलती है वो वाली चीज ऐसा है यहाँ पे। Sir in book physical possession is not important but in book physical possession, अरे तो देखिए फिजिकल पोजीशन का क्या मतलब होता है, फिजिकल पोजीशन का मतलब होता है जैसे फॉर एग्जांपल ये बॉटल, तो ये बॉटल को जब तक मैं आपको ना दूं ये इंपॉर्टेंट थोड़ी है, ये आपके किसी स्पेसिफाइड एजेंट वगैरह को भी मैंने दे दिया तो चलता है ना, या आपके भी आप में मैं होल्ड कर रहा हूं आपके डायरेक्शन पे कंट्रोल करूं तो भी चलता है। लेकिन फिजिकल जब डिलीवरी को आप रैंकिंग दोगे तो फिजिकल डिलीवरी सबसे ऊपर आता है, मैं ऐसा कह रहा हूं आपसे, ठीक है। चलिए ठीक है, ठीक है ताला जी बिल्कुल। Sir in definition of delivery it is also given that physical, हाँ वही वही मैंने बताया ना अभी, आप स्पैम करना बंद कीजिए अभी Avesh ji. Rules regarding the delivery of goods important है क्या sir exam point of view से? पढ़ के जाना चाहिए यार, कुछ बोल नहीं सकते, इंस्टीट्यूट का कोई भरोसा नहीं होता है कौन से इस पे क्वेश्चन पूछ ले और कौन से इस पे ना पूछे करके, है ना, पढ़ के चले जाइए मेरे हिसाब से। सर मंडे लॉ एंगल है, हाँ मंडे को लॉ एंगल है। Rules regarding delivery of goods important बता दिया मैंने, ओ now understood. Sir definition of delivery ये हो चुका है, इन यूनिट 3 का डाल देंगे भावेश जी, अभी तो एज ऑफ now कुछ सोचा नहीं हो, जैसे भी पॉसिबल होता है तब मैं डलवा दूंगा, है ना, ठीक है। <clears throat> यूनिट 3 आपका कवर हुआ। अगला जो लेक्चर है हमारा वो होने वाला है कब? अगला लेक्चर हमारा ट्यूसडे को होने वाला है, ध्यान रखना, अगला लेक्चर हमारा ट्यूसडे को होने वाला है ना, तो वो ट्यूसडे को जो हमारा लेक्चर होगा उसके अंदर हम लोग यूनिट 4 को वन शॉट में कंप्लीट कर देंगे, खत्म कर देंगे। फिर यूनिट 3 और 4 का एक मास्टर रिवीजन सेशन ले लूंगा, जैसे मैंने 1 और 2 का लिया था, ठीक है, उसी प्रकार से मास्टर रिवीजन सेशन ले लूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद आप सभी लोगों का, और अ, मिलते हैं हम लोग बेटा नेक्स्ट पर्टिकुलर सेशन के अंदर, जो होने वाला है कब, हमारा मंडे को होने वाला है सुबह 9 बजे, और आज शाम में भी हमारा लेक्चर है 5 बजे का राइटिंग प्रैक्टिस का, जरूर से आइएगा। Thank you so much once again, bye bye, take care everyone. ठंडा मतलब कोको कोला और कोड मतलब। आई।